जहीं दोस्तों कैसे हो आप सब मैं उमीद करता हूँ कि सभी लोग अच्छे होंगे स्वस्पन SSC GD काफी बड़ी अपडेट आ चुकी है बहुत दीनों से लड़के इंदिजार कर रहे थे और बहुत तरह के लिक्स भी आ रहे थे SSC GD वेकेंसिस रिगार्डिंग लेकिन अभी SSC के द्वारा केलेंडर जारी किया गया है और सब कुछ किलियर कर दिया गया है कि SSC GD की वेकेंसि कब देखने को मिलेगी एकजाम कब हो गया कितनी सीट पे वेकेंसि आएगी ये भी लगभग किलियर हो चुका है इस वीडियो में पुरा फूल डीटेल में समझे कि कब क्या देखने को मिलेगा इसमें आपको सेलेक्शन प्रोसेस क्या रहता है सेलेरी क्या देखने को मिलती है ये टूजेड हम लोग बात करने वाले हैं तो वीडियो काफी ज्यादा इंपोर्टेंट होगा और समझ लो कि ये काफी सुनारा मौका है आप लोग की अच्छा रहता है और काफी हद तक लड़के जो कमजोड लड़के रहते हैं वह भी इसमें सेलेक्ट हो जाते हैं देखिए जो एससे के दुगारा कलेंडर जारी किया गया है उसमें किलियर कट आपको बताया गया है 24 नॉमबर को जो है इसका नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा 24 नॉमबर 2023 इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा और फ़िबॉरी मार्च में जो है इसका एक्जाम कंड़क्ट होगा और इस वेकेंशी का नाम दिया गया है S.S.C.G.D. 2024 मतलब कि 2024 की ये वेकेंशी होगी और 2024 म तो आपका 2022 की जो वेकेंसी थी 2023 में complete होई अब 2023 की वेकेंसी जो है 2024 में shift हो गई है तो 2025 तक complete होगे तो फिर 2024 में आपको बिल्कुल वेकेंसी देखने को नहीं मिलेगी तो समझ लो जो है ये 2023-2024 की वेकेंसी इसको मान सकते हो देखो इसमें वेकेंट सीट कितना होगा तो तो इतने सारे सीटों पर आपको वेकेंसी देखने को मिलेगा चलिए अब सेलेक्शन प्रोसेस के बारे में इसका समझते हैं कि क्या चीज ये और एस क्रैटेरिया वगेरा क्या देखने को मिलता है किनकी काफी ज्यादा लड़के कंफ्यूज रहते हैं इस चीज को लेके देखिए स्लेक्शन प्रोसेस में आपको तीन-चार चरण देखने को मिलते हैं सबसे पहले तो आपका एक्जाम होता है फिर जो है आपकी फीजिकल कराई जाती है फिर आपक क्याता है बस इसमें जो है आपको जेनरल साइंस से मतलब कि जीके जीए स्करेंट अफेर से जो है आपके बीस कोश्चन रहते हैं 40 नंबर के उसके वाल से जुह है रिजनिंग से आपके 20 कोश्चन रहते हैं 40 नंबर के और हिंदी या इंगलिज दोनों में से कोई एक सेलेक का रहता है आपको बिलकूल समझे लोकी तेन्त बैसिस पराता है जो इसका सिलेबस है बिलकुल तेन्त बैसिट पर आधारित है काफी अच्छा रहे हैं बहुत सारे लड़के अपने स्टेट पुलिस का बगैरा का तैयारी कर रहा हैं तो यह जो है इसके लिए यह काफी सबकुछ किलियर हो गया है तो आप जो है आपको मेहनत करना ओर अपने लक्ष को पाना है तो देखिए यह के बारे मात करें तो इसमें जो है आपका 18 से 23 एज देखने को मिलता है पिछली वेकेंसी में आपको तीन साल के छूट भी देखने को मिली थी लेकिन जहां तक इस वे प्रसपार पर टेखने को सबस्ट के बारे में समझे गिए मेल कंड़िए जो हूंगे जनरल OBC और सिस्ट इनका 170 रिया जाता है और जो मेल कंड़िए स्टी होंगे इनका जो है 162.5 त्यक्तार है चेश्ट जो है 18-85 सेंटी मितर लगता है और रनिंग जो है एक संतावन सेंटीमीटर मांगा जाता है और फीमेल जो एस्टी होंगे इनका हाइट एक पचास सेंटीमीटर देखने को मिलता है और इन लोगों को जो है 1.6 केम की रणिंग जो है साड़े 8 मिनिट में करनी होती है तो यह आपको फिजिकल क्राइटेरिया रहता है फिजिकल म और इसमें कुछ ज्यादा चीज़े देखने पने मिलते हैं तो फिजिकल जो है जस्ट वर क्वालिफाइंग नेचर का होता है में जो है आपका फाइनल मेरिट रिटेन पर बनता है तो सेलेक्शन प्रोसेस में यह आपको क्राइटेरिया देखने को मिलती है अब इसके बास डॉक्मेंट्स लगेगा वैली डॉक्मेंट्स रहना चाहिए और सेंट्रल कराना चाहिए सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट है सेंट्रल की डॉक्मेंट्स आपको बनानी है अपने राजे सरकार की या अपने तहसिल की डॉक्मेंट्स नहीं बनवानी है भारत सरकार लिखा ह तो इनलों की salary 45-50,000 तक चली जाती है। अब देखिए थोड़ा सा job profile के बारे में समझ लीजिए, जोब profile में जैसे कि आप जो है इसमें 67 department देखने को मिलता है, जैसे कि NIA हो गया, SSF हो गया, उसके बाद से CIA सेफ हो गया, BSF हो गया, ITVP हो गया, SSB हो गया, तो हर किसी के बारे में बताना संभव नहीं है, मैंने एक पार्टिकुलरी वीडियो बना के अपडेट किया है, तो उसका लिंक में description में देदूँगा, एक एक चीज के बारे में clear cut मैंने बात किया है कि कब किसका अस्थापना हुआ था, और किसकी मुख्यता क्या duty रहती है, तो उसको दाके द पर देखने को मिलता है, और बहुत लोग कमेंट भी करते हैं कि कौन सा पोस्ट बेहतर है, जब यह विकेंसी आएगी, तो इससे रिगार्डिंग एक वीडियो बनाये जाएगा, बाकि मैंने आगर आप SSGD का playing list शेक करोगे, तो पुरानी वीडियो उसमें आपको देखने क मिल जाएगी, कि किस तरह से आप पोस्ट प्रिफरेंस चूच करिए, और कौन पोस्ट आपके लिए बहतर आने माला है, अपने हिसाब से हर पोस्ट जो है बहतर है, क्योंकि अल्टिमेट लिए आपको पैसा कमाना है, आप दिरोजगार हो, कोई भी मिल जाए तो बहतर है, तो यहीं इसका फूल डिटेल रहा, मैं उमीद करता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे, और बेलकुल जो है, जो भी लड़के इंतजार कर रहे थे, वह अपने तैयारी में लग जाए, काफी golden opportunity है, और एक होता नहीं है, कि आपको सब कुछ पता है, कि form कब आने वाला है, एक्जाम कब होगा, फिजकल कब होगा, तो आपको तैयारी करने में भी मजा आता है, पाकि जैसे कि state police vacancy आती है, कोई पता है, कुछ पते नहीं रहता है, form कब आएगा, एक्जाम कब आएगा, लेकिन SSC कि form भरने में यहीं एक plus point रहता है, कि आपको हर कुछ पता रहता है, पहले से ही, कि exam कब होगा, form कब भराएगा, इसलिए जो है, आपको पढ़ने में भी मजा आता है, और तैयारी करने में भी, form भरने में, physical की तैयारी करने में, हर कुछ में जो है, आपको मजा आता है, और इसमें जो है, आप अच्छे से concentrate करके, जो है, अपना हर काम करते हो, यहीं इसका full detail रहा, इसकी अलावा भी यदि आपके दिमाग में कोई question की उरी सुझाव बन रहा होगा, तो आप लोग पूछ सकते हो, ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले कोई next update में, जैहिंद बने मात रहूं,